बी ए द्वितीय वर्ष इतिहास पढ़ने वाले सभी विद्यार्थियों का इतिहास, राजस्थान के इतिहास के सर्वेक्षण प्रश्न पत्र में स्वागत है। इकाई द्वितीय का प्रथम टॉपिक महाराणा कुंभा की उपलब्धियों के क्रम में आज के इस व्याख्यान में महाराणा कुंभा का प्रारंभिक जीवन जो है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो कुंभा के प्रारंभिक जीवन की चर्चा की जाए, उससे पहले महाराणा कुंभा की जानकारी के स्रोत क्या हैं, किस प्रकार हमें इसकी जानकारी प्राप्त हुई, इसके बारे में चर्चा करना मुझे समीचीन प्रतीत हो रहा है। महाराणा कुंभा ने 1433 ईस्वी से 1438 ईस्वी तक लगभग 36 वर्ष तक शासन किया था। कुंभा के शासनकाल की जानकारी हमें विविध स्रोतों से प्राप्त होती है। कुंभा के बारे में किसी न किसी प्रकार की जानकारी देने वाले अब तक 60 यानी 60 शिलालेख प्राप्त हो चुके हैं। उदयपुर के निकट एक लिंग मंदिर से एक लिंग महात्म्य प्राप्त हुआ, जो दो भागों में है। प्रथम भाग जो राजवर्णन के नाम से पुकारा जाता है, इसे स्वयं कुंभा ने लिखा था और दूसरा भाग भी कुंभा के निर्देशन में लिखा गया था। अतः एक लिंगी महात्म कुंभा के काल के इतिहास का जानने का एक महत्वपूर्ण साधन है। जयदेव के गीत गोविंद की टीका भी कुंभा ने रसिक प्रिया के नाम से लिखी थी, जिससे कुंभा की विभिन्न उपाधियों व उपलब्धियों की जानकारी मिलती है। कुंभलगढ़ दुर्ग में नामदेव के मंदिर से तीन चट्टानों पर उत्कीर्ण कुंभलगढ़ प्रशस्ति से कुंभा की राजनीतिक उपलब्धियाँ, राज्य विस्तार, उपाधियाँ, साहित्यिक रचनाएँ, कुंभा द्वारा निर्मित विभिन्न दुर्गों आदि की पर्याप्त जानकारी मिलती है। संभवतः यह प्रशस्ति पाँच चट्टानों पर उत्कीर्ण करवाई गई थी, जिसमें से दो चट्टानें अब नष्ट हो चुकी हैं, शेष पर जानकारी उपलब्ध है। चित्तौड़ दुर्ग में स्थित कीर्ति स्तंभ का शिलालेख भी ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, जो सन 1860 ईस्वी में उत्कीर्ण करवाया गया था और महेश ने इसे लिपिबद्ध किया था। इस शिलालेख से हमें कुंभा की मालवा, गुजरात और पड़ोसी राज्यों पर विजय की जानकारी मिलती है। कुंभा के समय में मेवाड़ी सामंतों की स्थिति तथा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए भी यह शिलालेख अत्यंत महत्वपूर्ण है।
किंतु इन विभिन्न, इन सभी स्रोतों का उपयोग बहुत सावधानी से करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये सभी स्रोत प्रशस्तिवाचक होने से इनमें जो वर्णन है वो अतिशयोक्तिपूर्ण है। कुछ फारसी तवारीखों से भी कुंभा के बारे में जानकारी मिलती है, किंतु इन तवारीखों में उपलब्ध घटनाओं को जहाँ तक हो सके तभी प्रमाणिक माना जाना चाहिए जब इसकी पुष्टि अन्य किसी राजस्थानी स्रोत स्रोत या फारसी स्रोत से होती हो। तो इस प्रकार जो कुंभा की जानकारी के हमारे पास ऐतिहासिक स्रोत हैं, उनके लिए हमें आ, राजस्थानी साहित्य और विभिन्न ये जो साठ शिलालेख जिनका हमने उल्लेख किया, इनसे मिलती है। तो जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है कुंभा के प्रारंभिक जीवन से संबंधित, उस पर भी चर्चा करना आवश्यक प्रतीत हो रहा है। सन 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के चित्तौड़ आक्रमण के दौरान रतन सिंह की मृत्यु से रावल शाखा की समाप्त हो गई और चित्तौड़ पर इस्लाम का आधिपत्य स्थापित हो गया। कुछ समय के लिए खिज्र खां और उसके बाद मालदेव सोनीगरा को चित्तौड़ का अधिकारी बनाया गया, मगर सीसोदे के सरदार हमीर ने मेवाड़ को मुस्लिम आधिपत्य से मुक्त करने का बीड़ा उठाया और उसे सफलता भी मिली। सन 1326 ईस्वी के लगभग उसने चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया और धीरे धीरे संपूर्ण मेवाड़ उसके अधिकार में आ गया। उसने मेवाड़ पर सिसोदियों की सत्ता स्थापित की, जो भारत के स्वतंत्र होने तक बनी रही। हमीर ने ईडर, जेलवाड़ा, बूंदी, गोडवाण आदि प्रदेशों पर अधिकार करके मेवाड़ की शक्ति को पुनः दृढ़ किया। कर्नल टॉड ने हमीर को अपने समय का प्रबल राजा माना है। हमीर के पश्चात उसका पुत्र क्षेत्र सिंह, जिसका शासनकाल तेरह से तेरह सौ बयासी ईस्वी निर्धारित किया जाता है, मेवाड़ का शासक बना। क्षेत्र सिंह ने हम अजमेर, जहाजपुर, मांडल और छप्पन के क्षेत्र को अपने राज्य में सम्मिलित कर लिया तथा मालवा के दिलावर खां गोरी को परास्त करके भविष्य में होने वाले मालवा मेवाड़ संघर्ष का सूत्रपात किया। क्षेत्र सिंह का उत्तराधिकारी महाराजा लाखा यानी लक्ष्य सिंह, जिसका कार्यकाल तेरह सौ बयासी से चौदह सौ इक्कीस ईस्वी भी मेवाड़ के राज्य विस्तार में लगा रहा। उसने बदनौर प्रदेश पर अधिकार किया और डोडिया राजपूतों को आश्रय देकर उन्हें अपना सामंत बनाया।
उसके समय में जावर में चांदी की खान का पता चला, जिससे मेवाड़ की समृद्धि बढ़ी। लाखा ने अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के दौरान तोड़े गए मंदिरों का जीर्णोद्धार करवाया और कई दुर्गों का भी निर्माण कराया। उदयपुर की पिछोला झील का बाँध उसने, उसके द्वारा बनवाया गया और झोटिंग भट्ट और धनेश्वर भट्ट उसके काल के संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे। महाराणा लाखा ने वृद्धावस्था में मारवाड़ की राजकुमारी राठौड़ रणमल की बहन हंसाबाई से विवाह किया। लाखा के ज्येष्ठ पुत्र चूंडा को प्रतिज्ञा करनी पड़ी कि हंसाबाई के पुत्र होने पर वह मेवाड़ के सिंहासन से अपना अधिकार त्याग देगा। इस विवाह से राणा को एक पुत्र हुआ, जिसका नाम मोकल रखा गया। लाखा ने चूंडा को मोकल का संरक्षक नियुक्त किया और यह नियम बनाया कि भविष्य में मेवाड़ महाराणाओं के सभी पट्टों, परवानों और संदों पर चूंडा और उनके वंशजों का भाले का निशान अंकित होता रहेगा। महाराणा लाखा की मृत्यु के बाद मोकल 1421 ईस्वी से 1433 ईस्वी मेवाड़ की गद्दी पर बैठा। शासनकाल, शासन कार्य चूंडा के हाथ में था, लेकिन मोकल की माँ हंसाबाई के संदेह होने, करने पर कि चुंडा कहीं राज पर अपना अधिकार न कर ले, चुंडा मेवाड़ छोड़कर मांडू चला गया। रानी ने अपने भाई रणमल को मारवाड़ से बुलाकर राजकार्य उसके सुपुर्द कर दिया। रणमल ने मारवाड़ के राठौड़ों को बुलाकर उन्हें उच्च पदों पर नियुक्त करना शुरू किया, जिससे मेवाड़ में धीरे धीरे राठौड़ों का प्रभाव बढ़ने लगा। मोकल ने रणमल को रण, मंडौर का स्वामी बनाने में सहयोग किया। इससे मेवाड़ में राठौड़ों का प्रभाव कुछ कम हुआ। 1428 ईस्वी में उसने नागौर के शासक फिरोज खां को रामपुरा के युद्ध में परास्त किया, जालौर और सांभर पर अधिकार किया और गुजरात के अहमद शाह और बूंदी के हाड़ाओं को भी पराजित किया। महाराणा मोकल जब गुजरात के शासक अहमद शाह के आक्रमण का सामना करने के लिए झीलवाड़ा, भीलवाड़ा में डटा हुआ था कि उसके चाचाओं क्षेत्र सिंह की उपपत्नी से जो पुत्र उत्पन्न हुए, चाचा व मेरा ने उसकी हत्या कर दी। मोकल का पुत्र कुंभा किसी तरह वहाँ से बचकर चित्तौड़ पहुँच गया, जहाँ मेवाड़ी सामंतों ने उसे मेवाड़ का शासक घोषित किया। इस प्रकार महाराणा कुंभा एक विषम परिस्थिति में अपने पिता की हत्या होने के उपरांत मेवाड़ के सिंहासन का शासक बना। महाराणा कुंभा मोकल और सौभाग्य देवी का ज्येष्ठ पुत्र था। मोकल की हत्या के बाद 1433 ईस्वी में वह मेवाड़ का शासक बना। उसने अपने शासनकाल में अनेक उपाधियाँ धारण की। कुंभा द्वारा रचित रसिक प्रिया जो जयदेव के गीत गोविंद की टीका है, जैसा पहले मैंने बताया, कुंभलगढ़ प्रशस्ति एवं कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में उसके द्वारा धारण की गई उपाधियों का उल्लेख मिलता है। रसिक प्रिया में कुंभा के लिए नरपति, छाप गुरु, अश्वपति, गैनपति विरुद्धों का उपाधियों का प्रयोग किया गया है। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के 232वें श्लोक में कुंभा की उपाधियों का वर्णन है, जिनमें उसे महाराजाधिराज, राय रायन, रणरासो और महाराणा कहकर पुकारा गया है। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के 148वें श्लोक में उसे राजगुरु, दानगुरु, हालगुरु और परम गुरु की उपाधियों से सुशोभित किया गया है। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा लिखते हैं कि संपूर्ण गोहिल वंशीय शासकों में कुंभा या कुंभकर्ण ही एक ऐसा शासक था जो उसके गुणों और विशेषताओं के प्रतीक विरुद्धों अर्थात उपाधियों से व्याख्यात था। संगीत ग्रंथों की रचनाओं के कारण उसे अभिनव भरताचार्य भी कहा जाता था। कुंभा की प्रारंभिक कठिनाइयाँ बहुत अधिक थीं। कुंभा जब मेवाड़ की गद्दी पर बैठा तब आ, मेवाड़ अनेक आंतरिक और बाह्य समस्याओं से घिरा हुआ था। महाराणा मोकल के समय से ही मालवा, गुजरात और नागौर के मुस्लिम शासकों ने मेवाड़ के सीमावर्ती क्षेत्रों पर हमले शुरू कर दिए थे। कुंभा की अल्पवयस्कता का लाभ उठाकर मेवाड़ के कुछ सामंतों ने भी स्वतंत्र प्रभुसत्ता का प्रयोग करना शुरू कर दिया था। उसके प्रपितामह क्षेत्र सिंह की उपपत्नी के पुत्र चाचा व मेरा मेवाड़ में शक्तिशाली बनते जा रहे थे। महपा पवार आदि कुछ सामंतों को भी इन्होंने अपनी ओर मिला लिया था। चाचा और मेरा अपनी शक्ति के कारण इतने उद्दंड हो गए थे कि उन्होंने महाराणा मोकल की हत्या कर दी और पाई के पहाड़ों में छिपकर भीलों की सहायता से अपनी शक्ति संगठित करने लगे। कुंभा के लिए अपने पिता के हत्यारों को दंड देना आवश्यक था। कुंभा ने इसके लिए अपने मामा रणमल से सहायता मांगी। रणमल के नेतृत्व में राठौड़ सेना और राघवदेव के नेतृत्व में सिसोदिया सेना ने चाचा और मेरा को घेर कर मार डाला। मगर चाचा का लड़का इक्का और महपा पवार बच निकलने में सफल रहे और मांडू भाग गए। मांडू में शरण लेकर भविष्य में इन्होंने मांडू को मेवाड़ के विरुद्ध उकसाया, मगर अब वे प्रत्यक्ष रूप से मेवाड़ को हानि नहीं पहुँचा सकते थे। चाचा के शिविर से मुक्त करवाई गई 500 लड़कियों के भाग को लेकर रणमल और राघवदेव में तनाव उत्पन्न हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप मेवाड़ दरबार में राठौड़ों और सिसोदियों के दो गुट बन गए। यह उल्लेखनीय है, जब आप राजनीतिक उपलब्धियों को पढ़ेंगे तो मेवाड़ में राठौड़ों और सिसोदियों के जो दो गुट थे, ठीक जैसे कि आप मुगल काल में पढ़ते हैं कि ईरानी तूरानी दो ग्रुप थे जो एक दूसरे के प्रति षड्यंत्र करने लगे। रणमल ने राजमाता हंसाबाई की सम्मानित स्थिति का लाभ उठाकर राठौड़ों को उच्च पदों पर नियुक्त करना शुरू कर दिया। बूंदी के हड़ाओं का दमन करने के बाद तो वह अपनी शक्ति में इतना मदांत हो गया कि उसने सिसोदियों के नेता राघवदेव की चौदह ईस्वी में षड्यंत्र पूर्वक हत्या कर, हत्या करवा दी। इस घटना से मेवाड़ी सरदार रणमल के विरोधी हो गए। महाराणा कुंभा को भी रणमल पर संदेह हो गया। उसने रणमल के विरुद्ध स्थानीय सरदारों का समर्थन शुरू कर दिया। सरदारों के आपसी असंतोष के मध्य इक्का और मैपा पवार भी मेवाड़ लौट आए और क्षमा याचना की। कुंभा ने उन्हें क्षमा कर दिया। कुछ समय बाद चूंडा भी मेवाड़ लौट आया। महाराणा ने प्रकट रूप से तो रणमल का विरोध नहीं किया, मगर मेवाड़ी सरदारों का समय समय पर समर्थन करके उनकी स्थिति को मज़बूत किया। इन्हीं दिनों चौदह सौ अड़तीस ईस्वी में मेवाड़ी सरदारों ने रणमल की प्रेसी भारमली को अपनी ओर मिलाकर रणमल की हत्या कर दी। इस प्रकार राणा लाखा के समय से ही मेवाड़ में राठौड़ों का जो प्राबल्य बढ़ा जा रहा था, वह समाप्त हो गया। पाँच वर्ष की अवधि में ही कुंभा ने चाचा मेरा व रणमल के कारण उत्पन्न होने वाली कठिनाइयों को हल करके अपनी आंतरिक स्थिति को सुदृढ़ किया। विरोधी सरदारों का अंत व दरबार में दलबंदी समाप्त होने पर उसे मेवाड़ की बा कठिनाइयों से मुक्त करने का अवसर मिला। तो इस प्रकार महाराणा कुंभा के प्रारंभिक जीवन में अनेक प्रकार की कठिनाइयाँ रहीं, जिनमें से कुछ एक सिंबॉलिक हमने इन कठिनाइयों की चर्चा की। अगले व्याख्यान में महाराणा कुंभा की विजयों, इसी तरीके से अन्य भागों में हम महाराणा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियों का वर्णन करेंगे, जो विभिन्न भागों में पूरा हो पाएगा। इस तरह से कुंभा की जो उपलब्धियाँ हैं वो आ, कई भागों में पूरी होंगी। और इस आज के व्याख्यान महाराणा कुंभा के प्रारंभिक जीवन के संदर्भ में यदि आपको कुछ जिज्ञासा है या कोई आपके प्रश्न है तो आप कमेंट्स बॉक्स में आ, अपनी टिप्पणी अवश्य लिखें। धन्यवाद।